Hello welcome back to my channel code 24। मैं हूं सादिक और मैं आज आप लोगों के लिए लाया हूं एक नया वीडियो। और इस वीडियो में हम लोग आज सीखने वाले हैं c programming का एक प्रोजेक्ट। ऑलरेडी मैंने इस चैनल पे c programming के ऊपर 10 वीडियो डाला है। तो इस 10 वीडियो में जितना भी सारा चीज़ें सिखाया गया, जितना भी सारा कॉन्सेप्ट था, वो सारा कॉन्सेप्ट को हम लोग अभी यूज़ करने वाले हैं और यूज़ करके हम लोग एक प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं। प्रोजेक्ट जो है ये बहुत ही सिंपल सा एक प्रॉब्लम हम लोग करने वाले हैं। वो प्रॉब्लम ये होगा कि हमारा इंडिया का जो मैरिज का क्राइटेरिया है, फॉर एग्जांपल बॉयज़ के लिए आई गेस 21 ईयर्स है एंड गर्ल्स के लिए 18 ईयर्स है। तो हम लोग एक ऐसा प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें कोई भी आएगा और अपना इनपुट डालेगा, मतलब कि अपना एज डालेगा एंड जेंडर डालेगा, और उसके बाद उसको पता चल जाएगा कि ही वेदर ही और she is eligible for marriage और नॉट। तो हम लोग ये वाला प्रोजेक्ट को आज करने वाले हैं। तो प्रोजेक्ट करने से पहले मैं प्रोजेक्ट का कुछ फ़ायदा आप लोगों को बता देता हूँ। जितना भी सारा कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट यूज़ करके अगर आप लोग एक प्रोजेक्ट बनाते हो तो क्या होता है कि आप लोगों के दिमाग में सारा चीज़ अच्छा से क्लियर हो जाता है, उससे भी बेटर आप लोग लॉजिक क्रिएट कर सकते हो। तो ठीक है, हम लोग डायरेक्टली चलते हैं व्हाइट बोर्ड पे और वहाँ पे जाके हम लोग इस प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। प्रोजेक्ट को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक ओवरव्यू बता दूं। मैरिज का क्राइटेरिया क्या होता है। एक बॉय होता है तो उसका जो क्राइटेरिया होता है वो 21 इयर्स होता है और एक गर्ल का जो क्राइटेरिया होता है वो 18 इयर्स होता है। मतलब मिनिमम 18 इयर्स होना होगा और बॉय के लिए मिनिमम 21 इयर्स होना होगा, तभी जाके एक लड़का एंड एक लड़की शादी कर सकता है। ठीक है, तो अभी हम लोग उसके लिए यूज़र से क्या इनपुट लेंगे, पहले हम लोग उसको बोलेंगे कि आप मेल हो या फीमेल हो। इनपुट मिलने के बाद हम लोग और एक इनपुट चलाएंगे जो कि होगा आपका एज कितना है। तो यहाँ पे हमारा दो इनपुट हो रहा है, एक होता है क्या जेंडर और एक होता है एज। तो ये दो इनपुट हमें यूज़र से लेना है। ठीक है, तो जेंडर का क्राइटेरिया हम लोग दो ऑप्शन पे रखेंगे, आइदर मेल और फीमेल। और एज मेल के लिए 21 इयर्स का क्राइटेरिया है और फीमेल के लिए 18 इयर्स का क्राइटेरिया है। अभी नेक्स्ट स्टेप जाने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो प्रोजेक्ट है सिंपल एक प्रोजेक्ट ही नहीं, लेकिन ये जो प्रोजेक्ट में हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं धीरे धीरे, तो यहाँ पे हम लोग लॉजिक को कैसे बिल्ड करते हैं वो आप लोगों को देखना है। तो एक बार आप लोगों को भी लॉजिक बिल्ड करना आ गया तो आप लोग कोई भी कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट हो, कोई भी सिंपल प्रोजेक्ट हो, आप लोग इजीली उसको कर पाते हो। तो यहाँ पे पहला जो क्राइटेरिया है हमारा मेल होना होगा, उसके साथ उसका ईयर्स जो होगा वो 21 ईयर्स होना होगा। मतलब कि दोनों कंडीशन एक साथ होना होगा। अगर दोनों कंडीशन एक साथ ट्रू हो जाता है तभी हम लोग बोल सकते हैं yes you are eligible for marriage. अब देखिए, शायद आप लोगों को याद होगा हम लोग जब ऑपरेटर पर रहे थे तो यहाँ पे एक एंड ऑपरेटर था, दिखने में कुछ ऐसा दिखता था। तो एंड ऑपरेटर का काम क्या होता है, जब दो कंडीशन को एक साथ मर्ज करता है तो दोनों कंडीशन अगर ट्रू होता है तभी वो आगे तक लेके जाता है, अदरवाइज वो एल्स पे थ्रो करता है, मतलब उस कंडीशन पे जाने ही नहीं देता है। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पे हमारा कंडीशन क्या हो सकता है, कुछ इस टाइप का हो सकता है कि if gender equal to equal to male and age equal to equal to, और इक्वल टू नहीं बोलेंगे इसको, ग्रेटर देन इक्वल टू 21, ठीक है। तो ये मिनिमम क्राइटेरिया है। यहाँ पे देखिए दो कंडीशन हो गया, एक हो गया जेंडर जो कि मेल होना होगा और एज जो कि 21 से ज़्यादा होना होगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को थोड़ा बहुत फेमिलियर लगेगा। एक है डबल इक्वल टू, मैंने यहाँ पे डबल इक्वल टू लिखा है और यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू लिखा है। तो आप लोगों को थोड़ा बहुत याद आ गया होगा कि हम लोगों ने ये प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था, और आप लोगों को अगर वीडियो देखना है तो लिंक मिल जाएगा, आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट करके फिर जाके वो वीडियो देख लेना है। अब देखिए यहाँ पे ये जो एंड का जो कंडीशन है वो क्या होता है कि ये भी ट्रू होना होगा, ये भी ट्रू होना होगा, तभी जाके ये इफ कंडीशन के अंदर चला जाएगा, ठीक है। अदरवाइज ये एल्स पे थ्रो करेगा, ठीक है। तो ये हमारा पहला कंडीशन हो गया। उसके बाद वाला कंडीशन क्या होगा, अगर वो फीमेल होता है तो उसका एज 18 इयर्स होना होगा मिनिमम। तो हम लोग यहाँ पे और एक कंडीशन क्या लगा सकते हैं, यहाँ पे हम लोग एक एल्स इफ लगा सकते हैं। तो एल्स इफ में क्या होगा कि gender equal to equal to अगर फीमेल होता है and age greater than equal to 18 होता है, हम लोग बोलेंगे यू आर eligible, और यहाँ पे भी eligible है। तो ये पहले वाला मेल के लिए था और सेकंड वाला फीमेल के लिए है, ठीक है। और इन दोनों में से कोई भी नहीं होता है तो हम लोग डायरेक्टली क्या बोल सकते हैं एल्स में कि no you are not eligible, ठीक है। तो प्रोग्राम का जो एक सिंपल सा मैंने एक आइडिया दे दिया, आपको ये प्रोग्राम देख के बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है, मैंने सिर्फ लॉजिक को बिल्ड करने के लिए ये दिखा दिया, ठीक है। अभी हम लोग इसको रन करने से पहले इसका फ्लो चार्ट बनाएंगे। फ्लो चार्ट बनाने के बाद ही इसको हम लोग रन करने वाले हैं। इसका हम लोग अभी फ्लो चार्ट बनाते हैं। फ्लो चार्ट कैसे बनाएंगे, तो पहले हमारा क्या होता है, प्रोग्राम को स्टार्ट करना पड़ता है। तो स्टार्ट करने के लिए कुछ ऐसा ब्लॉक का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद फिर क्या होता है, हमें ना यूजर से दो इनपुट लेना है, एक क्या होता है जेंडर और एक होता है एज। तो इनपुट लेने के लिए हम लोग एक पैरेललोग्राम का यूज करते हैं। को यहाँ पे इनपुट लेना है, इनपुट क्या, जेंडर एंड एज, इन दोनों का इनपुट लेना है। हो गया इनपुट। उसके बाद फिर हमें क्या करना था, इन दोनों का कंपैरिजन करना था। यहाँ पे हम लोग इफ के लिए एक डायमंड शेप को यूज़ करते हैं। तो हमारा पहला कंडीशन क्या था कि जो जेंडर है उसको मेल होना होगा एंड जो एज है हमारा वो ग्रेटर देन 21 ईयर्स होना होगा। तभी जाके अगर ये येस होता है तभी जाके हम लोग क्या बोल सकते हैं, यू आर eligible.
ठीक है। और अगर ये नो होता है तो क्या होगा, हम लोग फिर से दूसरा वाला कंडीशन चेक करने वाले हैं। तो फिर से कंडीशन के लिए हम लोग हमेशा एक डायमंड बनाएंगे। तो दूसरा वाला कंडीशन क्या है कि हम लोग फिर से जेंडर को चेक करने वाले हैं कि जेंडर अगर equal to equal to female होता है, ठीक है, एंड, एंड एज जो है वो अगर ग्रेटर देन इक्वल टू 18 हो जाता है और अगर ये येस हो जाता है तभी हम लोग ये बोलेंगे कि यस यू आर eligible. और अगर ये नो हो जाता है तो हम लोग क्या बोलेंगे, यू आर नॉट eligible, ठीक है। अगर नो होता है तो हम लोग यू आर नॉट eligible बोलेंगे। उसके बाद प्रोग्राम को एग्जिट कर देंगे, है ना, ठीक है, एग्जिट कर देंगे। यहाँ पे भी एग्जिट हो जाएगा, ये भी यहाँ पे आके एग्जिट हो जाएगा और ये भी आके यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा। तो यही था बेसिक स्ट्रक्चर हमारा फ्लो चार्ट का। देखिए फ्लो चार्ट को मैं और एक बार आप लोगों को समझा देता हूँ। फ्लो चार्ट समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि देखिए प्रोग्राम आप लोग तो कर लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको दिया जाता है उस प्रॉब्लम को आपको एक्सप्लोर करना है, उसको समझना है। समझने के बाद आप जाके कुछ एक फ्लो बनाएंगे, एक डायग्राम बनाएंगे, जिस डायग्राम से आपको पता चलेगा कि प्रोग्राम की कोड कैसे करनी है, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल सा प्रोग्राम था, इसीलिए हम लोग ने पहले ही डायरेक्टली कोड लिख दिया, उसके बाद फिर फ्लो चार्ट बना दिया। लेकिन बिल्कुल कॉम्प्लेक्स प्रोसेस में ऐसा नहीं होता है। कॉम्प्लेक्स प्रोसेस में आपको एक एक प्रॉब्लम को फिर लेना है और ऐसे ही फ्लो चार्ट बना बना के उसको सॉल्व करना है और उसके बाद फिर जाके उसका कोड करना है। इस ये जो फ्लो चार्ट है ये बोल क्या रहा है, हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया, उसके बाद फिर जेंडर एंड एज को इनपुट ले लिया एंड जेंडर, फिर हम लोगों ने देखा कि gender is equal to equal to अगर मेल होता है मतलब एम होता है and age is greater than equal to 21 होता है। तो अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होता है तो उसके बाद अगर येस होता है तो यू आर eligible, मतलब शादी के लिए eligible हो गया है। एंड अगर नो होता है तो फिर से हम लोग क्या करते हैं, चेक करते हैं gender female and age greater than equal to 18 है क्या, मतलब ये एक गर्ल भी हो सकता है, ठीक है, एक फीमेल भी हो सकता है। यहाँ पे अगर हमारा ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाता है तो हम लोग येस बोलेंगे। अगर ये येस होता है तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे कि you are eligible for marriage, ठीक है। और अगर ये भी नो होता है तो यहाँ पे हम लोग क्या बोलेंगे कि you are not eligible for marriage, और हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली प्रोग्राम को एग्जिट कर देंगे। और तो इतना सही है, अभी तक कुछ भी अगर समझ में नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग अभी डायरेक्टली जाएंगे कोड एडिटर पे, Replit पे, और वहाँ पे जाके इसको हम लोग समझने वाले हैं। होपफुली वहाँ पे आप लोगों को सारा कुछ समझ में आ जाएगा। और यहाँ पे हम लोग एक नया रिपल क्रिएट कर लेंगे जो कि होगा c programming का टेम्पलेट पे, और हम लोग इसका नेम देते हैं लेक्चर 11 और क्रिएट कर लेते हैं। ओके, हमारा ये हेलो वर्ल्ड का बेसिक स्ट्रक्चर आ चुका है, तो हमें ये नहीं चाहिए, तो हम लोग इसको रिमूव करते हैं। अब देखिए हमारा पहले क्या था, हमें एक जेंडर चाहिए था, तो जेंडर जो होगा वो कैरेक्टर Variable होगा, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग कैर लिख के फिर जेंडर डिफाइन कर लेते हैं, हो गया। उसके बाद फिर हमारा एज जो कि होगा इंटीजर, तो हम लोग एज भी ले लिया और जेंडर भी ले लिया। ओके, अभी हमें क्या करना है, यूज़र को बोलना है कि आप अपना जेंडर एंड एज डालो। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक printf स्टेटमेंट लिखेंगे। तो वहाँ पे हम लोग बोलने वाले हैं कि इंटर योर जेंडर, ठीक है। तो ये हमारा जेंडर अभी क्या करने वाले हैं, हम लोग इसको scanf कर लेंगे, परसेंट सी करेंगे एंड एम परसेंट जेंडर करना है। तो हमारा ये जेंडर यहाँ पे आ चुका है। एंड then फिर से हम लोग printf लिखेंगे और यूज़र को बोलेंगे कि आप अपना इंटर योर एज, ठीक है। फिर एज डालना है तो हम लोग फिर से इसको scanf करने वाले हैं। Scanf क्या करेंगे, परसेंट डी दे, दे देंगे और यहाँ पे एम परसेंट एज डाल देंगे। ओके, हो गया हमारा यहाँ पे जेंडर हमने ले लिया और एज भी ले लिया। तो हमें डायरेक्टली अभी क्या करना है, कंडीशन लगाना है। कंडीशन क्या लगाना है कि हमारा जो जेंडर है, ठीक है, gender equal to equal to क्या हमारा एम है और एफ है। तो यहाँ पे हम लोग एक यूज़र को और एक ब्रैकेट में ये चीज़ बोल देते हैं कि आप लोग एम या एफ में ही डाल सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर हमारा जेंडर जो है वो ये एम होता है एंड मतलब कि and operator age equal to equal to और ग्रेटर देन इक्वल टू कितना होगा 21। यहाँ पे डबल कोटेशन नहीं होगा, हम लोग यहाँ पे सिंगल कोटेशन लगाना पड़ेगा क्योंकि हम लोग कैरेक्टर को कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या printf क्या लिखने वाले हैं, एक न्यू लाइन डाल देंगे पहले, उसके बाद फिर बोलेंगे you are eligible for marriage, ठीक है, आप शादी के लिए eligible हो गया हो, मतलब कि आप अभी शादी कर सकते हो, ठीक है। अभी हम लोग क्या लिखेंगे, एल्स इफ, अगर ये दोनों जो कंडीशन है इसको इस कंडीशन को पूरा हम लोग कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। कॉपी करके यहाँ पे हम लोग पेस्ट कर देते हैं और इसके आगे एक एल्स लगा देते हैं, एल्स इफ जेंडर, तो जेंडर अभी हमारा क्या होगा, फीमेल होगा, एंड जो एज है हमारा ये 18 से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। तो फिर हम लोग बोल सकते हैं कि you are eligible for marriage, ठीक है। और एल्स क्या हम लोग लिखेंगे कि printf कर देंगे, उप्स कम नेक्स्ट ईयर, ये हमारा प्रोग्राम अभी बन चुका है। तो होपफुली ये रन सही से करना चाहिए। तो हम लोग डायरेक्टली इसको भी, चलिए यहाँ पे एक न्यू लाइन का कैरेक्टर लगा देते हैं। अभी हम लोग इसको रन करके देखते हैं कि काम करता है कि नहीं करता है, ठीक है। अभी हम लोग इसको रन करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमारा एंटर योर एज एम और एफ, पहले एफ डालते हैं, उसके बाद एज मांग रहा है तो मैं एज यहाँ पे 15 दे रहा हूँ। तो उप्स कम नेक्स्ट ईयर, ये eligible नहीं हो रहा है, ठीक है। फिर से हम लोग इसको, तो यहाँ पे 15 हो रहा है, इसका मतलब ये eligible नहीं है। तो फिर से हम लोग इसको रन करके देखते हैं। तो अभी हम लोग फिर से एम देंगे एंड एज देने वाले हैं हम लोग twenty eight। You are eligible for marriage, मतलब आप शादी कर सकते हो, ठीक है। फिर से हम लोग इसको रन करके फीमेल के लिए देखते हैं क्या होता है। फीमेल दे दिया यहाँ एफ, और मैं एज दे रहा हूँ यहाँ पे 19, you are eligible for marriage. तो देखिए दोस्तों कितना आसान तरीके से हम लोग ने ये प्रोग्राम अभी कर दिया है। आप लोगों का इस प्रोग्राम पे कुछ भी डाउट होगा तो आप डायरेक्टली कमेंट पे जाके बोल सकते हैं। एंड आप लोग इस प्रोग्राम को और भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कर सकते। अगर आप लोग दूसरा तरीका भी जानते हो तो डायरेक्टली प्रोग्राम करके कमेंट पे डाल सकते हो। मैं पूरा का पूरा कमेंट चेक करने वाला हूँ और मैं देखने वाला हूँ किसका प्रोग्राम ज़्यादा एफिशिएंट होता है। इस वीडियो में बस इतना ही। होपफुली आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अगर इस वीडियो का कंटेंट आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then this is Sadik signing off.